So hey everyone, welcome to back my channel Roshan Sah study point. आज हम बात करेंगे क्लास 11 का Physical Education का चैप्टर नंबर 6। आप सभी जानते हैं कि चैप्टर नंबर 5 हमारा कवर हो चुका था, तो अब बारी है चैप्टर नंबर 6 की। चैप्टर नंबर 6 है आपका parikshan mapan aur mulyankan, यानी कि टेस्ट, मेजरमेंट एंड इवेल्युएशन। तो आपको नाम से समझ में आ रहा है कि ये चैप्टर कितना ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा छोटा चैप्टर है, तो बिल्कुल भी घबराने वाली बात नहीं है। ये चैप्टर इतना ज़्यादा इजी है कि एक बार आप ला-, अगर आप लोगों ने टेस्ट समझ लिया, मेजरमेंट समझ लिया और इवेल्युएशन समझ लिया, तो ये चैप्टर आपको चुटकियों में याद हो जाएगा और आपकी बुक का सबसे ज़्यादा छोटा चैप्टर है ये। तो आपको 2 से 3 टॉपिक ही बस याद करने हैं, याद भी नहीं करने हैं आपको, बस मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। अगर आप लोग एंड तक बने रहते हैं तो ट्रस्ट मी, आप लोगों को एक एक चीज़ इतने अच्छे से समझ में आ जाएगी कि आपको रटने तो छोड़िए, आपको याद करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप लोग देखते हैं कि साथ साथ जो चीज़ें मैं कराती हूँ वो आपको याद हो जाती है। तो इसी के साथ अपने चैप्टर की स्टार्टिंग करते हैं हम सभी। और स्टार्टिंग करने से पहले एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप लोगों अभी तक Roshan sah study point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वेट किस बात का है यार, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए और अपने उन दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए जो अभी तक Physical Education को बहुत ज़्यादा बोरिंग समझते थे, क्योंकि मैं इस चैप्टर को या जितने भी अभी तक मैंने चैप्टर कराए हैं उन सभी को पिक्चर्स के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से समझाती हूँ आप लोगों को यार। तो इतना तो बनता है ना कि अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि उन लोगों के भी थोड़े से अच्छे मार्क्स आ जाए Physical Education में। तो इसीलिए आज सबसे पहले आप लोग उनको शेयर करो, ठीक है, अपने ग्रुप पे फॉरवर्ड करो ताकि आप लोग भी कुछ अच्छा कर सको और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो इसी के साथ हम स्टार्टिंग करते हैं अपने चैप्टर की। अब तुम लोग चैप्टर का नेम समझ चुके हो कि चैप्टर का नेम है parikshan mapan aur mulyankan, यानी कि टेस्ट, मेजरमेंट और इवेल्युएशन। तो अगर मैं टेस्ट की बात करूं तो टेस्ट आप सभी जानते हैं, ठीक है। हम कहीं ना कहीं अपनी डेली लाइफ में बहुत सारे टेस्ट देते रहते हैं, चाहे स्टूडेंट हैं, चाहे फिर कोई काम करे या किसी जॉब में जाए, तो हमारा हर प्रकार का कोई ना कोई टेस्ट होता ही रहता है। अब आप लोग जानते हो कि अगर आपके टीचर टेस्ट ले रहे हैं, ठीक है, अगर आपका वो वीकली टेस्ट ले रहे हैं, आपका अगर आपका वो मंथली टेस्ट ले रहे हैं, तो क्या कारण है टेस्ट लेने का? टेस्ट तो तभी लिया जाता है ना, मतलब टेस्ट टीचर क्यों लेते हैं? ताकि आपके जो गुण हैं, आपकी जो क्षमता है, उसका पता लगाया जा सके, ठीक है। मान लीजिए अगर आपकी टीचर ने 20 मार्क्स का टेस्ट लिया है, जस्ट इमेजिन कि आपका History का 20 मार्क्स का टेस्ट हुआ है, उसमें से आपने स्कोर किए 19, कुछ ने स्कोर किए हैं 10, कुछ ने स्कोर किए हैं पंद्रह, ठीक है। तो आप लोग देखिए अलग अलग कैटेगरी है, यानी कि अगर आप इसको देखें तो नौ ले लीजिए और एक ने स्कोर किए हैं पंद्रह, तो आप लोग देखेंगे कि आपके जो टीचर हैं वो तीनों को, यानी कि तीन स्टूडेंट को अलग अलग प्रकार से उनको कॉम्प्लीमेंट देंगे। जैसे जिसके उन्नीस आए हैं उनको बोलेंगे कि वेरी गुड, आप और अच्छा कर सकते हो, बाकी तो बेस्ट है। जिसके पंद्रह आए हैं उनको बोलेंगे कि अच्छी बात है but you can do better. अब जिसके नौ मार्क्स आए हैं सबसे ज़्यादा डांट तो उसी को पड़नी है, और साथ ही साथ टीचर उनको क्या बोलेंगे कि आपको बहुत मेहनत की ज़रूरत है, आपको काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किसी के उन्नीस आ रहे हैं, पंद्रह आ रहे हैं और नौ आ रहे हैं, ये टीचर अगर आपको कॉम्प्लीमेंट दे रही है, टीचर अगर आपको समझा रही है, आपको बता रही है, तो वो किसके अकॉर्डिंग बता रही है? आपके मार्क्स को देख के, आपकी परफॉर्मेंस को देख के, तभी तो वो अंदाज़ा लगा के आपको, या फिर इवेल्युएशन करके तभी तो आपको समझा रही है, तभी तो आपको बोल रही हैं कि यू कैन डू बेटर, आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, आपको मेहनत की ज़रूरत है, आप और ज़्यादा एफर्ट्स करिए। ये सारी चीज़ें तो हम तभी किसी को बोलते हैं ना जब हमें उसके बारे में पता होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किससे पॉसिबल हो पाई हैं? ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई हैं टेस्ट से, यानी कि टेस्ट एकमात्र ऐसी चीज़ है जो आपके जो गुण है, ठीक है, जो आपकी क्षमता है, उसका पता लगाने में आपकी सहायता करते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जब भी आपकी टीचर टेस्ट ले तो समझ जाइएगा कि वो आपकी गुण और क्षमताओं का मूल्यांकन कर रही हैं, उनको पता रहेगा। और आप लोग तो जानते ही हैं कि जो भी टेस्ट होते हैं, जो भी चाहे हम स्टूडेंट से संबंधित कोई टेस्ट दें या डेली लाइफ से संबंधित टेस्ट दें, हर एक टेस्ट का अपना एक इंपॉर्टेंस होता है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं Physical Education में, यानी कि टेस्ट तो आप लोगों ने जान लिया कि होता क्या है, दे तो चुके हो आप लोग टेस्ट। अब जानते हैं कि Physical Education में टेस्ट का मतलब क्या है, क्योंकि आपका जो चैप्टर है वो पूरा का पूरा Physical Education के अंतर्गत ही है, यानी कि आप लोग इसमें जानेंगे कि टेस्ट का मतलब होता क्या है। इसमें आपका वाला टेस्ट नहीं चलेगा, इसमें आएगा Physical Education में जो टेस्ट है, यानी कि concept of measurement in physical education and concept of test in physical education and sports. तो समझ में आ ही गया है आपको कि यहाँ पे बात किसकी आनी है, Physical Education की, स्पोर्ट्स की। तो अब उसके अकॉर्डिंग भी देख लेते हैं एक बार। अब हम जानते हैं कि परीक्षण होता क्या है, किसके अकॉर्डिंग, शारीरिक शिक्षा के अकॉर्डिंग। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। शारीरिक शिक्षा के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो किसी वस्तु के या फिर व्यक्ति के अगर आप टेस्ट लेते हो तो आप जाहिर सी बात है कि या तो किसी वस्तु का आप गुण की या क्षमता की क्षमता का मूल्यांकन करेंगे या किसी व्यक्ति का, यार आप दोनों चीज़ों में से किसी और का तो ले नहीं सकते आप। तो किसी वस्तु का या व्यक्ति के जो गुण होते हैं, उनकी जो क्षमता होती है, उसका मूल्यांकन करने की जो विधि होती है हम उसको परीक्षण कहते हैं। यानी कि अगर आपके टीचर आपका टेस्ट लेके अगर आपकी क्षमता, आपके गुणों का आकलन कर पा रहे हैं, मूल्यांकन कर पा रहे हैं, तो ये क्या कहलाएगा? ये परीक्षण कहलाएगा। समझ में आ गई बात आपको? आप लोग देखते ही हैं स्पोर्ट्स में कितने सारे परीक्षण होते हैं। सबसे पहले उनका टेस्ट होता है, टेस्ट होता है, फिर टेस्ट होने के बाद उनको जो उनके कोच होते हैं या फिर जो भी उनके टीचर है, स्पोर्ट्स टीचर, उनको पता चल जाता है कि इस बच्चे का क्या गुण है, ठीक है, गुण पता चल गया। उसके बाद उनको कंफर्म हो जाएगा, उनको क्लियर हो जाएगा कि क्या इसकी क्षमताएँ हैं, क्या इसकी एबिलिटीज़ है। उसके अकॉर्डिंग ही आप उसको परफॉर्म कर पाएंगे ना, उसको परफॉर्मेंस पे आ, वो कर पाएंगे, वो परफॉर्मेंस दे पाएगा। तो याद रखना है कि किसी व्यक्ति के गुण और क्षमताओं का मूल्यांकन करने की जो विधि होती है उसको हम परीक्षण कहते हैं। अब परीक्षण हो गया, टेस्ट हो गया, टेस्ट के बाद मान लीजिए आपके टीचर ने आपको एक दिन टेस्ट दिया, ठीक है, उन्होंने बोला आपको कितना टाइम मिलेगा, एक घंटा। एक घंटे में आपको ये बीस मार्क्स का, या मान लीजिए आधा घंटा मिला आपको, उसमें आपको बीस मार्क्स का टेस्ट जो है वो करना है। टेस्ट हो गया आपका, टीचर ने टेस्ट दिया, कुछ क्वेश्चंस दिए, ठीक है, क्वेश्चंस देने के बाद आपने उनको लिखा एंड टाइम ओवर हुआ, टीचर ने आपसे वो कॉपी ले ली और चले गए। अब ये तो टेस्ट हो गया आपका, ठीक है। अब सेकंड स्टेप है आपका मापन। अब आप लोग देखते हो ना यार, टेस्ट तो आप लोग आप लोगों के मन में भी ये शंका होगी कि यार टेस्ट हो गया, कितने मार्क्स आएंगे मेरे, ठीक है, मार्क्स कितने आएंगे, कहीं ना कहीं ये चीज़ चिंता रहती है हर किसी को, हर एक स्टूडेंट को, यार ये तो कॉमन बात है। तो अब आपका टेस्ट हो गया, अब बारी है मापन की, यानी कि मार्क्स की, अगर इसको कॉमन लैंग्वेज में मैं बोलूँ तो मापन की। तो अब टीचर आती है नेक्स्ट डे क्लास में या उसके नेक्स्ट डे, वो बोलती है कि एक स्टूडेंट ने स्कोर किया उन्नीस, एक ने स्कोर किया आठ। अब आप मार्क्स तो देख ही रहे हैं, उन्नीस और आठ के बीच का फ़र्क कितना ज़्यादा है। कि एक स्टूडेंट ने बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर किए और दूसरे ने आठ मार्क्स स्कोर किए, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार मार्क्स हैं। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है, यानी कि उन्नीस और आठ, ये क्या है, ये आंकड़े हैं, ये आंकड़े हैं। और इन आंकड़ों की सहायता से जो जानकारी एकत्रित की है, यानी कि टीचर ने जाना कि एक बच्चे के आठ आए हैं, तो टीचर ने क्या जानकारी एकत्रित की कि उस बच्चे को अभी मेहनत की ज़रूरत है, वो बच्चा अच्छे से नहीं कर पाया है, उसको समझाना है, ये जानकारी मिली। जिसने उन्नीस स्कोर किए, टीचर को लगा यार तो ये तो बहुत अच्छा बच्चा है, ये तो काफ़ी अच्छे से पढ़ रहा है, इसकी सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, एक मार्क्स कटा है कहीं ना कहीं, वो ठीक है, ऐसी है। तो ये क्या हुआ, टीचर को जानकारी एकत्रित करने में उन्होंने हेल्प की। अब परीक्षण ने हेल्प की, दूसरा तकनीक ने, टीचर ने अगर ये जो मार्क्स कैलकुलेट वगैरह किए उसमें जो भी तकनीक की ज़रूरत हुई, या स्पोर्ट्स में, ठीक है, जो भी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई, तो उसके प्रयोग से जो उसने मापन किया वो हमारा कहलाया मेजरमेंट, मापन। तो आपको याद रखना है कि किसी व्यक्ति के विशेष कौशल, विशेष कौशल यानी कि हर व्यक्ति के अंदर एक कौशल होता है, ठीक है, और बहुत सारे मतलब विशेष कौशल हमारे अंदर होते ही हैं। तो उन कौशलों के बारे में सबसे पहले आंकड़ों की सहायता से जानकारी एकत्रित करना, ठीक है, और उस जानकारी को एकत्रित करने के लिए परीक्षण और टेक्नोलॉजी का प्रयोग करना ही मापन कहला। तो यानी कि आपका टेस्ट हो गया, ठीक है। टेस्ट होने के बाद मान लीजिए आपने उन्नीस मार्क्स जो है वो स्कोर किए, ये हो गया आपका मापन या मेजरमेंट, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि टेस्ट के डायरेक्ट बाद ही क्या आएगा, मापन यानी कि मेजरमेंट। तो मेजरमेंट का मतलब आप समझ चुके हैं कि किसी व्यक्ति के विशेष कौशल के बारे में आंकड़े जो हैं, आंकड़े की सहायता से जानकारी एकत्रित करने के लिए जो परीक्षण लिया जाता है, जो टेक्नोलॉजी प्रयोग की जाती है, उसे हम मापन कहते हैं, ठीक है। टीचर ने आपका टेस्ट लिया, ठीक, टेस्ट लेने के बाद क्या हुआ कि टेस्ट लिया और तो और जिस तकनीक का उन्होंने प्रयोग किया उसको आप मापन कहेंगे, ठीक है। अब हमारा अगला स्टेप बनता है मूल्यांकन। मूल्यांकन यानी कि इवेल्युएशन। अब टीचर ने मार्क्स डिसाइड कर लिए कि किसके कितने मार्क्स आएंगे, ठीक है, आपको बता भी दिया। अब क्या होगा उनका नेक्स्ट स्टेप, वो जिस का, जिस बच्चे के सबसे कम मार्क्स आए यानी कि आठ वाले के और उन्नीस वाले को बुलाएंगी और क्या बोलेंगी कि आपको आठ वाले को बोलेंगे कि आपको मेहनत की ज़रूरत है, आप और अच्छे से कीजिए, आपको एफर्ट्स की ज़रूरत है, ठीक है, आप अच्छा कर सकते हैं लेकिन आपको बहुत मेहनत की ज़रूरत है। समझ में आ गई बात आपको। और उन्नीस वाले को बोलेंगी कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, आपको ऐसे ही आगे परफॉर्म करना है एंड देखिए कि कहाँ पे आपका एक मार्क्स कटा है, ठीक है, और आप और ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। तो ये उन्नीस वाले को वेरी गुड बोलेंगे, उसको बोलेंगे और बहुत सारी उसको ब्लेसिंग्स देंगी। तो आप लोग देख रहे हैं ना कि एक आठ वाले को मैम ने बोला कि आप कर सकते हैं, आपको बहुत मेहनत की ज़रूरत, थोड़ा सा उसको डांट भी पड़ गई। उन्नीस वाले को मैम ने अप्रिशिएट भी किया, उसको काफ़ी सारी ब्लेसिंग्स भी दी। तो ये सारी चीज़ें किसके अकॉर्डिंग हो पाई है, ये आपकी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही तो हो पाई है ना। आपने जो परफॉर्मेंस दी, आपने जो लिखा, आपने जो याद किया उसको लिखा, यानी कि आपकी जो परफॉर्मेंस थी पेपर के दौरान उसके अकॉर्डिंग हो पाया। और ये टीचर ने कैसे कर पाया, यानी कि आपकी परफॉर्मेंस का व्यवस्थित और उन्होंने पारदर्शी आकलन किया, उन्होंने देखा कि, कि किस बच्चे को कितने मार्क्स आ रहे हैं। मान लीजिए अगर बीस में से आपने आठ मार्क्स का लिखा है, आपने चार क्वेश्चन अटैम्प्ट किए दो दो मार्क्स के, तो आपको आठ मार्क्स ही आएंगे, यानी कि टीचर ने आपको आठ मार्क्स सही दिए हैं। अब इस बच्चे ने मान लीजिए नौ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए होंगे या दस क्वेश्चन ही अटैम्प्ट किए होंगे दो दो मार्क्स के, तो कहीं ना कहीं कुछ गलती होने के कारण उसका एक मार्क्स तो कट गया, लेकिन उन्नीस मार्क्स तो आए। तो टीचर यहाँ पे क्या हुई, पारदर्शी हुई, उन्होंने व्यवस्थित तरीके से आकलन किया और व्यवस्थित तरीके से और पारदर्शी आकलन करना ही मूल्यांकन कहलाता है। तभी तो वो आपको बोल पाए ना, कम वाले को आपको मेहनत की ज़रूरत है, उसको थोड़ी डांट भी लगाई, जिसके अच्छे मार्क्स आए हैं उसको अप्रिशिएट किया, उसको ब्लेसिंग्स दी मैम ने, उसको यहाँ हो सकता है कुछ गिफ्ट भी दिया हो। तो ये सारी चीज़ें तभी पॉसिबल हो पाई जब पारदर्शी आकलन हुआ और व्यवस्थित आकलन हुआ, यानी कि सिस्टमैटिक तरीके से आकलन हुआ। तो स्पोर्ट्स में भी एक्चुअली यही होता है कि सबसे पहले आपसे वो लोग टेस्ट ले लेंगे, ठीक है। एक दिन आपका टेस्ट हुआ, अब आपको बोल दिया कि ठीक है टेस्ट हो गया, अब आप लोग जा सकते हैं। टेस्ट हुआ, मेज़रमेंट किया गया कि आपका कहाँ कितना स्कोर बन रहा है, क्या आंकड़े हैं, क्या टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो वो आपका मेज़रमेंट भी हो गया। अब मेज़रमेंट होने के बाद अब लास्ट में क्या बोलते हैं कि आपको और अच्छा करना है, आपको और बेटर करना है, ठीक है, आप में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, यानी कि वो आपका इवेल्युएशन ही तो कर रहे हैं, आपको देख के कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, उसका व्यवस्थित आकलन किया उन्होंने सबसे पहले, यानी कि सिस्टमेटिक तरीके से बिल्कुल सही प्रकार से आकलन किया। उसके बाद पारदर्शी आकलन किया। पारदर्शी आकलन मतलब किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं, एकदम पारदर्शी है, जो है जैसा परफॉर्मेंस दी वैसे ही आंकड़े हैं। तो क्या हो गया, आकलन किया और आकलन करने के बाद जो उन्होंने बच्चों को बोला वो क्या था, मूल्यांकन था। किस प्रकार से वो बच्चों का मूल्यांकन कर पा रहे हैं कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी है, उनकी योग्यताएँ कैसी हैं, वो क्या कर सकते हैं, वो क्या नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ आप तभी कर सकते हैं जब आप टेस्ट लेके, मेज़रमेंट लेके, तभी आप लास्ट का जो स्टेप है इवैल्यूएशन कर सकते हैं, ठीक है। आप ऐसा नहीं होता आपने फर्स्ट टाइम किसी को देखा आपने बोल दिया कि बंदा ऐसा है, नहीं। अगर आप किसी को इवैल्यूएशन या आप किसी का मूल्यांकन करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप सबसे ज़रूरी होता है उसका टेस्ट, मेज़रमेंट और इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन तो लास्ट स्टेप होता है आपका। तो स्पोर्ट्स में इसीलिए टेस्ट की और मेज़रमेंट और इवैल्यूएशन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो आप लोगों को इसका कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि परफॉर्मेंस आदि का व्यवस्थित और जो पारदर्शी आकलन होता है या आकलन करना ही मूल्यांकन कहलाता है, इवैल्यूएशन कहलाता है, ठीक है। अगर आपकी परफॉर्मेंस गुड है तो गुड, बैड है तो बैड, ग्रेट है तो ग्रेट। ये आपकी ये जो आपको कॉम्प्लीमेंट मिल रहा है वो आपकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग मिल रहा है, वो आपकी जो टीचर के प्रति आपकी जो पारदर्शिता का आकलन है, जो व्यवस्थित आकलन है, उसके अकॉर्डिंग मिल रहे हैं, ठीक है। अब आप लोगों ने जान लिया कि शारीरिक शिक्षा के संदर्भ में परीक्षण की क्या परीक्षण की क्या अवधारणा है, फिर मापन क्या है, उसके बाद मूल्यांकन क्या है। तो तीनों चीज़ें आपने समझ ली हैं, ठीक है, और आप लोग को इसके अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। तो अब हम जानते हैं कि खेल कूद में या फिर शारीरिक शिक्षा में आखिरकार क्यों परीक्षण की ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्यों मापन की, क्यों मूल्यांकन की इम्पोर्टेंस है, क्यों इनका इतना ज़्यादा महत्व है। तो सबसे पहला है प्रभावी योजना बनाने के लिए।
समझ, तो पहला है प्रभावी योजना बनाने के लिए। अब आप लोग जानते हैं प्रभावी योजना का मतलब होता है कि फॉर इफ़ेक्टिव प्लानिंग, यानी कि जब आप अपने जो स्टूडेंट हैं या फिर जो खिलाड़ी हैं उनका जब आप टेस्ट लेते हैं, फिर आप मेज़रमेंट करते हैं, उसके बाद इवैल्यूएशन करते हैं, इससे आपको पता चल जाता है कि आपके जो प्लेयर्स हैं, आपके जो खिलाड़ी हैं, उनकी क्या वीकनेस है, उनकी क्या जो उनके क्या गुण हैं, यानी कि क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, और कैसे उस वीकनेस को आप लोग उसके गुण में या फिर उसके जो क्वालिटीज़ हैं उसमें चेंज कर सकते हैं। इससे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो परीक्षण और मापन के बिना शिक्षण या प्रशिक्षण की जो विधियाँ हैं उसमें संशोधन या कोई प्रभावी योजना बनाना कठिन कार्य है, ठीक है। तो प्रभावी योजना आप तभी बना सकते हैं जब आपके सभी प्लेयर्स की आपको पता रहे कि क्या उनका टे, जो टेस्ट हुआ है उसमें किस प्रकार की उनकी योग्यता है, किस प्रकार की उनकी जो उनकी योग्यता और जो क्षमताएँ हैं, क्योंकि योग्यता क्षमताएँ पता होने के बाद ही आप लोग अच्छी एक प्रभावी योजना बना सकते हैं। इसके बाद योग्यताओं और क्षमताओं को जानने के लिए आप लोग जानते हैं कि योग्यता यानी कि for knowing the abilities and capacities, तो आप लोग को पता है कि जब हम कोई टेस्ट देते हैं उससे हमारी योग्यताओं और हमारी जो क्षमता है उसका हमें पता चल जाता है। तो जब आपको आपकी योग्यताएँ पता होंगी, जब आपको अपनी क्षमताएँ पता होंगी, तो आप किसी गेम में बहुत अच्छे से अपनी परफॉर्मेंस दे पाएंगे। आपको पता रहेगी कि ये मेरी क्षमता है, इस क्षमता के अकॉर्डिंग मैं अपनी क्षमता को और ज़्यादा इंक्रीज़ करूँ, मैं अपनी योग्यता को और ज़्यादा बढ़ाऊँ ताकि मैं बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकूँ। तो ये क्या होगा, ये एक प्रकार से ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। उसके बाद अभिप्रेरणा के लिए, अभिप्रेरणा का मतलब होता है, मान लीजिए एक साल पहले आपकी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी नहीं थी, एक साल बाद आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो गई है, ठीक है। आपने इतने सारे टेस्ट दिए, इतने आपका मेजरमेंट हुआ, एवेल्यूएशन हुआ कि आपकी परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा अच्छी हो गई है कि आप जब अपनी पिछली परफॉर्मेंस को देख रहे हैं, आप लोग देख रहे हैं कहाँ आप पाँच स्कोर कर सकते थे लेकिन आज आप पचास के अराउंड पहुँच गए हैं, तो आप लोग देखेंगे कि आपको एक अलग ही मोटिवेशन मिलेगा, आप अपने आप में अभी प्रेरित हो जाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इवेल्यूएशन से, टेस्ट से और तो और मेजरमेंट से आपको अभी एक अभिप्रेरणा मिलती है, आपको एक अंदर ही एक मोटिवेशन मिलता है कि कहाँ मैं था और कहाँ आ गया हूँ। उसके बाद खिलाड़ियों के वर्गीकरण के लिए, खिलाड़ियों के वर्गीकरण से मतलब है कि कुछ खिलाड़ी जो होते हैं वो एक दूसरे से भिन्न भिन्न होते हैं, उनका शारीरिक जो स्वरूप है, कद है, भार है, शक्ति है, ये एक दूसरे से भिन्न होती है। तो इन खिलाड़ियों को उचित प्रशिक्षण देने के लिए क्या होता है, उनके वर्गीकरण की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि उनको उनका क्लासिफिकेशन करना कि मान लीजिए पचा जिनका वजन पचास तक है उनको एक अलग श्रेणी में रखा गया, जिनका साठ से सत्तर है उनकी एक अलग श्रेणी बनाई गई। तो इस प्रकार से जब आप अलग-अलग खिलाड़ियों को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करते हैं तभी आप उनको उचित प्रशिक्षण दे पाएंगे, ठीक है। उसके बाद विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को जानने के लिए, विद्यार्थियों की आवश्यकता आप लोग जानते ही हैं कि to know the needs of participants, यानी कि परीक्षण और मापन के द्वारा जो विद्यार्थी होते हैं उनकी शक्तियों का और उनकी जो कमज़ोरी होती है उनकी पहचान करके हम उनकी आवश्यकताओं के बारे में पता लगा सकते हैं। जब आपको उनकी आवश्यकताओं के बारे में पता चल जाएगा कि उनकी शक्ति कितनी है, कमज़ोरी कितनी है, तो आपको पता रहेगा कि हमें कहाँ काम करना है। ठीक है, उनको उनको भी ये चीज़ इनफैक्ट पता रहेगी कि उन्हें कहाँ ज़्यादा फोकस करना है, कहाँ ज़्यादा उनको अच्छे से एफर्ट्स देने हैं और कहाँ कम देने हैं, जो चीज़ उनकी स्ट्रॉन्ग होगी। तो इससे क्या होगा, जो विद्यार्थी की आवश्यकता है उसको भी उन्होंने जानने में हेल्प करेगा। छठा है आपका मानदंड और जो मानक होते हैं उनको तैयार करने में, यानी कि for preparing norms and standards. मापन और मूल्यांकन जो प्रक्रियाएं होती हैं वो विभिन्न खेलों का मानदंड और मानक तैयार करने के लिए प्रयोग में लाई जाती हैं। आप लोग जानते ही हैं कि आपके जो नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स यानी कि जो मानदंड है और जो आपके मानक हैं वो क्या करते हैं, वो अलग-अलग जो खेल हैं उनके जो मानदंड और जो मानक हैं उनको तैयार करने के लिए बहुत सारी जो टेक्निक्स है वो प्रयोग में लाई जाती हैं। सभी प्रकार के मानक तैयार करने में एक आवश्यक यंत्र के रूप में परीक्षण और मापन की आवश्यकता होती है और मापन तथा मूल्यांकन से किसी विशेष खिलाड़ी, जो भी किसी जो विशेष खिलाड़ी होते हैं, विशेष खिलाड़ी के समूह से अपेक्षित जो प्रदर्शन यानी कि जो प्रदर्शन की अपेक्षा की जा रही है उसके मानक बनाए रखने के लिए और विभिन्न लोगों के समूह के लिए आयु, लिंग और स्तर मानक स्थापित करने के लिए भी मदद मिलती है। यानी कि इससे आपको मानदंड और मानक तैयार करने के लिए, यानी कि मान लीजिए आपको पता चल गया किसी स्टूडेंट की या किसी पार्टिसिपेंट की स्ट्रेंथ कितनी है, उसकी इंड्योरेंस कितनी है, तो ये सारी चीज़ें आपको जब पता चल जाएंगी, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी कितनी है, तभी तो आप मानदंड और मानक तैयार कर पाएंगे। ठीक है, तो मानदंड और मानक तैयार करने के लिए तो ये सभी के सभी क्या हैं, कुछ इम्पोर्टेंस parikshan mapan aur mulyankan का महत्व से संबंधित कुछ मुख्य पॉइंट्स हैं जिनको मैंने यहाँ पॉइंट आउट किया। आप सभी इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको एग्जाम टाइम तक याद रहे और आप लोग इसको अच्छे से समझ सकें। अब हम बात करते हैं शारीरिक शिक्षा और खेलों में विभिन्न परीक्षण, यानी कि शारीरिक शिक्षा में और विभिन्न जो खेल हैं उसमें अलग-अलग प्रकार के जो आपके टेस्ट लिए जाते हैं। अब ये जो जितने भी टेस्ट हम आज पढ़ेंगे वो सभी के सभी टेस्ट जो है वो कहीं क्रियात्मक क्षमता के लिए है, कहीं आपकी मांसपेशीय सहन क्षमता के लिए है, तो कहीं आपकी परफॉर्मेंस जो है उसको इंक्रीज़ करने के लिए है, कहीं आपका मेडिकल टेस्ट है। तो इसी प्रकार के कुछ टेस्ट जो है वो आपके सिलेबस में है जो कि पाँच से छः प्रकार के हैं।
अब इसमें से पहला जो टेस्ट है आपका वो है मोटर क्षमता परीक्षण। मोटर क्षमता जो परीक्षण है एक प्रकार का ये टेस्ट है जिसमें आपकी क्रियात्मक जो क्षमता है उसका पता लगाया जाता है। इसके अंतर्गत ना चार से पाँच टेस्ट जो हैं वो लगे हुए हैं। फिर आता है आपका शारीरिक पुष्टि टेस्ट, ठीक है, जिसमें आपकी पूरी की पूरी जो बॉडी है उससे संबंधित टेस्ट लिए जाते हैं। फिर आपका जो तीसरा टेस्ट है वो है एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट, ठीक है। फिर है कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट एंड चिकित्सा टेस्ट। तो इन सभी पे अब हम विस्तार से चर्चा करते हैं। आपको बस इनका नाम पता होना चाहिए कि ये जो टेस्ट है उसका ये मतलब है, ठीक है। तो आपको बस नाम पता होना चाहिए। अब हम इनको बहुत अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मोटर क्षमता परीक्षण, ठीक है, यानी कि मोटर एबिलिटी टेस्ट। अब ये जो मोटर एबिलिटी टेस्ट है वो विद्यार्थियों की जो क्रियात्मक क्षमता है, आपको याद रखना है क्रियात्मक क्षमता के लिए लिया जाता है, ठीक है। तो क्रियात्मक क्षमता का मापन करने के लिए मोटर क्षमता परीक्षण लिया जाता है और मोटर क्षमता परीक्षण में बहुत सारे जो परीक्षण हैं वो शामिल हैं, जैसे कि आप विद्यार्थी की आधा मीटर जंप करवा के जंप करवा के या फिर पैदल चाल के माध्यम से, या फिर आप क्या करेंगे अस्सी गज दौड़ करवा के या मोटर एबिलिटी टेस्ट लेके उस जो विद्यार्थी है, जो पार्टिसिपेंट है, उसकी आप क्रियात्मक जो क्षमता है उसका निर्धारण कर सकते हैं। और आपको पता ही है जब क्रियात्मक क्षमता, आपकी एबिलिटी, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी का पता चल जाएगा तभी आप अच्छे से अच्छे स्पोर्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अच्छी स्ट्रेटजीज बना सकते हैं और स्पोर्ट में पार्टिसिपेट करने के बाद ही आप अच्छे से वहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं। तो मोटर क्षमता परीक्षण जो है वो क्रियात्मक क्षमता का आकलन करने के लिए लिया जाता है और इसके अंतर्गत आधा मीटर पैदल चाल, स्विंग जंप, अस्सी गज दौड़ और मोटर एबिलिटी जो टेस्ट है वो शामिल है। इनके बारे में आपको एक्चुअली ज़्यादा नहीं पढ़ना है, आपकी जो बुक में है वो केवल केवल इनके नेम दिए गए हैं, इसके अतिरिक्त कुछ नहीं बताया गया है उसमें। तो आपको नाम पता रखना है, आपको पता रखना है कि मोटर एबिलिटी टेस्ट होता क्या है, ठीक है, और उसके अंतर्गत कौन-कौन से टेस्ट आते हैं। बाकी के जो टेस्ट हैं वो सभी के सभी थोड़े से विस्तार पूर्वक दिए गए हैं, परंतु जो मोटर एबिलिटी टेस्ट है और उसके अंतर्गत जो टेस्ट है उनको आपको बस नाम से ही पता रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं शारीरिक पुष्टि परीक्षण, ठीक है, फिजिकल फिटनेस। तो ये जो टेस्ट होता है वो हमारी जो श्वसन सहन क्षमता है और मांसपेशीय जो मांसपेशियों की जो पुष्टि होती है तथा लचीलापन आदि को मापने के लिए शारीरिक पुष्टि परीक्षण किए जाते हैं। यानी कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनकी श्वसन सहन शक्ति, मांसपेशियों की जो सहन क्षमता है, मांसपेशियों की जो पुष्टि है और फ्लैक्सिबिलिटी यानी कि लचीलापन आदि या शक्ति मापने के लिए, गति मापने के लिए जो टेस्ट लिए जाते हैं उन्हें हम बोलते हैं शारीरिक पुष्टि परीक्षण।
इसके अंतर्गत ना यानी कि शारीरिक पुष्टि परीक्षण को ना एक्चुअली दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहली जो कैटेगरी है वो है पाँच से लेकर आठ वर्ष तक के बच्चों के लिए और दूसरी जो कैटेगरी है वो है नौ से लेकर अठारह वर्ष तक के बच्चों के लिए। अब पहली कैटेगरी के अंतर्गत ना कुछ टेस्ट शामिल हैं, जिसमें पहला है आपका बॉडी मास इंडेक्स, जिसको आप बोलते हैं B M I. Actually body mass index जो टेस्ट है उसके अंतर्गत एक फॉर्मूला आता है जो कि आपकी बुक में ज़्यादातर विस्तार से नहीं बताया गया इस चैप्टर को, तो वो नहीं है। बी एम आई इसके अंतर्गत क्या होता है कि आपको कुछ टेस्ट करने होते हैं, फिर आपका, आपको अपना वेट, अपनी हाइट, इनका पता करके आपको उस फॉर्मूले में ये दोनों चीज़ें जो हैं वो पुट करनी होती हैं। अब पुट करने के बाद वैल्यूज़ आप पुट करेंगे, उसके बाद आप देखेंगे कि आपका स्कोर कितना आ रहा है। जो भी आपका स्कोर आएगा फिर आपको देखना है कि बी एम आई एक इंडेक्स होता है जो वो जारी करते हैं, उस इंडेक्स में आपको मापन करना है कि कहाँ पे आपका स्कोर आ रहा है, कहीं आप ज़्यादा मोटे तो नहीं, कहीं आप ओवर, ओवर फैट तो नहीं, या फिर आप बहुत पतले हैं, या फिर आप कुपोषित हैं। तो इन सारी चीज़ों का आकलन करने के लिए बी एम आई बेस्ट होता है। फिर आता है आपका कोऑर्डिनेशन टेस्ट। आपको नाम से ही समझ में आ रहा है कि कोऑर्डिनेशन यानी कि बच्चे, आप लोग जानते हैं कि स्पोर्ट में कोऑर्डिनेशन बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो इसी को स्थापित करने के लिए, बच्चों में ये चीज़ डेवलप करने के लिए एक टेस्ट करवाया जाता है जिसे हम बोलते हैं कोऑर्डिनेशन टेस्ट। अब ये जो कोऑर्डिनेशन टेस्ट होता है इसके अंतर्गत एक टेस्ट शामिल है जिसे बोलते हैं plate tapping test. Plate tapping test क्या होता है, ये इस प्रकार से डिज़ाइन किया जाता है कि बच्चे का जो कोऑर्डिनेशन है वो पता लगाया जा सके, कितनी स्पीड है, क्या योग्यता है, किस प्रकार से वो कोऑर्डिनेशन स्थापित कर रहा है, उन सभी का आकलन किया जा सके। तो उसके लिए आपका कोऑर्डिनेशन टेस्ट है। फिर आता है आपका बैलेंस टेस्ट। आप लोग जानते हैं कि स्पोर्ट्स में कोऑर्डिनेशन, बैलेंस, एंड्योरेंस, सहन क्षमता, सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो इसी के बाद है आपका बैलेंस टेस्ट, यानी कि इस टेस्ट के अंतर्गत क्या है कि इसमें आपको फ्लेमिंगो एक टेस्ट दिया दिया जाता है। इसमें क्या होता है कि आपको ना एक पतली सी लकड़ी हो गई है या पतला सा कोई भी एक वो हो गया है जिस पे आपको खड़ा रहना होता है। अब आपको सिंपल ही नहीं खड़ा होना है, आपको अपना एक पैर उठा के दूसरे, आपको अपना एक पैर उठाना है, फिर उसको दूसरे हाथ से पकड़ते हुए आपको वर्ड जो इस तरीके से इस शेप में आपको खड़ा होना है, ठीक है, और एक हाथ को आगे, और यहाँ पे नीचे आपको एक पतली सी, आपको चाहे वो कोई टेबल हो सकती है, कोई छोटा सा को हो सकता है जिस पे आपको बैलेंस बनाते हुए खड़े होना है। तो ये जो टेस्ट होता है वो आपका बैलेंस से संबंधित है, यानी कि आपको याद रखना है कि आपका जो बॉडी मास इंडेक्स है, कोऑर्डिनेशन टेस्ट है, बैलेंस टेस्ट है, ये तीनों के तीनों जो टेस्ट हैं वो सभी के सभी पाँच से लेकर आठ वर्ष तक के बच्चों के लिए करवाए जाते हैं। अब हमारा दूसरा जो टेस्ट है वो है नौ से लेकर अठारह वर्ष तक के बच्चों के लिए, ठीक है, यानी कि नौ से लेकर अठारह वर्ष तक के बच्चों के लिए जो टेस्ट है एक्चुअली थोड़े से डिफ़िकल्ट भी है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी बोन्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती हैं। तो 9 से लेकर 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए सबसे पहला है बी एम आई। आप इसको शॉर्ट में भी याद कर सकते हैं, B M I, body mass index, ठीक है। इसके तहत भी क्या होता है बच्चों का, इसमें एक्चुअली आपका शारीरिक भार कितना है, आप किसके अंतर्गत आते हैं, आप, आपका जो भार है वो अल्प भार है या अति भार है या अति भार से भी अति भार है। तो इस प्रकार से आप लोग अपना शरीर का जो भी आपका स्ट्रक्चर है वो आप देख सकते हैं बी एम आई के तहत। फिर है मांसपेशीय सहन क्षमता परीक्षण, यानी कि इस परीक्षण के अंतर्गत क्या होता है कि आपकी जो मांसपेशीय सहन क्षमता है उसका परीक्षण लिया जाता है कि आपकी मांसपेशीय सहन क्षमता कितनी अधिक है, ठीक है। फिर है आपका कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस टेस्ट। अब ये कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस जो टेस्ट है वो बेसिकली आपकी जो एंड्योरेंस है, ठीक है, जो आपकी सहन क्षमता है, कार्डियो की जो सहन क्षमता है उसके मापन के लिए ये टेस्ट लिया जाता है। उसके बाद है आपका कर्ल अप टेस्ट। कर्ल अप जो टेस्ट होता है आपका, वो आपके जो शरीर, आपका जो शरीर है उसकी उदर शक्ति और सहन शक्ति का मापन करता है। फिर आपका फ्लेक्सिबिलिटी टेस्ट और गति परीक्षण। तो ये कुल परीक्षण जो है वो आपके 9 से लेकर 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए है, जो कि इस प्रकार आप देख सकते हैं कि बॉडी मास इंडेक्स है, मांसपेशी सहन क्षमता, cardiovascular endurance test, curl up, flexibility test और गति परीक्षण। तो ये सभी के सभी परीक्षण आपके सिलेबस में है, इनके बारे में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बस आपको नाम ही पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है आपका एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट। अब एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट, इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार से भी हम एक बार समझ लेते हैं और इम्पॉर्टेंट भी है ये। एंथ्रोपोमेट्रिक जो टेस्ट होता है वो बेसिकली खिलाड़ियों की जो संरचना है, संरचना मतलब वो मोटे हैं, पतले हैं या ओवर फैट है उनके अंतर्गत, मतलब ये सारी जो चीज़ें हैं, शारीरिक संरचना जैसे कि उनकी ऊंचाई, विभिन्न हड्डियों की लंबाई, शरीर का भार, शरीर का जो भी उनकी लंबाई है इत्यादि मापने के लिए किया जाता है। यानी कि ये जो टेस्ट है एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट, वो बेसिकली जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं, जो खिलाड़ी होते हैं, उनकी जो शारीरिक रचना संरचना होती है, जैसे उनका वेट कितना है, उनकी शारीरिक लंबाई कितनी है, तो ये इन सारी चीज़ों को मापने के लिए एंथ्रो, एंथ्रोपोमेट्रिक टेस्ट है वो किया जाता है। अब आप लोग एक चीज़ समझिए, अगर ये पता चल जाएगा कि किसी, अ, जो पार्टिसिपेंट है उसकी हाइट कितनी है, उसका वेट कितना है, ठीक है, ओवरऑल उसकी जो स्ट्रेंथ है, उन सारी चीज़ों का जब पता चल जाएगा आपको, तो आप उसको अच्छे से गाइड कर पाएंगे ना कि आपको इस स्पोर्ट में जाना चाहिए, आपको इस स्पोर्ट में पार्टिसिपेट करना चाहिए। और जब वो स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करेगा तो उसके जीतने की जो संभावना है वो बहुत अधिक होंगी, ठीक है। तो एंथ्रोपोमेट्रिक जो टेस्ट है वो खिलाड़ियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये जो टेस्ट है सबसे पहले ये क्या करता है, जो खिलाड़ी होते हैं उनकी शारीरिक संरचना का पता लगाता है कि कैसी उसकी शारीरिक संरचना है। अब जब संरचना का पता लग जाता है तो जो कोच होते हैं, जो प्रशिक्षक होते हैं, वो उनको क्या करते हैं, उनको उसकी शारीरिक संरचना के अकॉर्डिंग ही उन्हें वो गेम सजेस्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए जिसका वेट बहुत ज़्यादा है या जी इसकी मांसपेशीय क्षमता काफ़ी अधिक है, उसके लिए क्या बेस्ट रहेगा, वेट लिफ्टिंग और बॉक्सिंग और कुश्ती जैसी जो स्पर्धाओं में उसके जीतने के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा होंगे। क्यों? क्योंकि इस उसको पता चल गया है कि उसकी क्या क्या एबिलिटी है, क्या क्या उसकी जो योग्यताएं हैं, क्या क्या उसकी क्षमताएं हैं और उसके अकॉर्डिंग ही वो अपने स्पोर्ट का चयन कर रहा है। तो इसमें क्या होगा, इसमें उसके जीतने के चांसेस ज़्यादा होंगे। जैसे कई बार होता है ना कि जो सब्जेक्ट हम अपनी मर्जी से चूज़ करते हैं, जो सब्जेक्ट हम जिस सब्जेक्ट को हमें पढ़ने में काफ़ी इंटरेस्ट आता है उसमें हम बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करते हैं, ठीक है, जिसमें हमें पता होता है। अब आप सभी जानते हैं कि आप सभी का कोई ना कोई फेवरेट सब्जेक्ट होता है, तो आप लोग क्या करते हैं, आप लोग उस पूरे टेस्ट में अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। यानी कि जब भी हमारा कोई फेवरेट सब्जेक्ट होता है, कोई फेवरेट टॉपिक होता है, तो उस सब्जेक्ट में हम बहुत अच्छे से परफॉर्म करते हैं, उस सब्जेक्ट में हम अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि हमारा फेवरेट सब्जेक्ट है। अगर आप लोगों को पता है कि आपका फेवरेट, ऐसे होता है ना कई बार किसी का मैथ्स वीक होता है, किसी को कोई स्पोर्ट नहीं पसंद है, किसी को कुछ नहीं पसंद है, तो सभी को पता होता है। अब आपको सारी चीज़ें जब आपके बारे में पहले से ही पता होंगी कि आपकी शारीरिक संरचना कैसी है, ठीक है, और आप उसके अकॉर्डिंग अगर आप किसी स्पोर्ट को सेलेक्ट करते हो तो इससे क्या होगा, इससे आपके उस स्पोर्ट में जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। इसीलिए आप लोग भी इस बात का ध्यान रखिए कि चाहे वो शारीरिक चाहे वो शारीरिक शिक्षा के संदर्भ में हो या फिर वो शिक्षा के संदर्भ में हो, दोनों चीज़ों में आपको अपनी सारी चीज़ें देखते हुए कि आपकी, अगर हम शारीरिक शिक्षा की बात करें तो यहाँ पे तो शारीरिक संरचना देखी जा रही है, उसके अकॉर्डिंग आप जो स्पोर्ट है उसका सिलेक्शन कर रहे हैं। बट अगर हम स्टडी की बात करें, शिक्षा की बात करें, तो आपको देखना कहाँ आपका इंटरेस्ट है, कहाँ आप अच्छे से एफर्ट्स कर सकते हैं, कहाँ आपको पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आता है, कहाँ आप पूरा टाइम पढ़ सकते हैं बट आप फिर भी कभी बोर नहीं होंगे। इन सारी चीज़ों का आकलन करते हुए आप अपने पसंदीदा विषय को आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में या कहीं भी आप बहुत अच्छे से उसमें परफॉर्म कर पाएंगे और काफ़ी अच्छे मार्क्स स्कोर भी पर कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये टेस्ट आई थिंक केवल फिजिकल एजुकेटर के लिए ही नहीं, आई थिंक हम लोगों को लगता है कि हम लोगों को भी कुछ ना कुछ सीखना चाहिए। तो आपको anthropometric test I think clear हो चुका है। अब हम आगे चलते हैं, हमारा दूसरा टेस्ट है वो है कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट। कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट नाम से आपको समझ में आ रहा है कि हमारा जो कार्डियो यानी कि हृदय तंत्र कितनी बार धड़कता है, कैसे काम करता है, जब कोई एक्सरसाइज करे उस दौरान हमारा हृदय जो है कितनी बार धड़क रहा है, क्या हमारी हार्ट बीट है, इन सारी चीज़ों का जो आकलन करता है, जो मापन करता है, उसको बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट।
कार्डियोवैस्कुलर जो टेस्ट होता है ये ये मापने के लिए किया जाता है कि किसी विशेष अवधि में, यानी कि कोई भी किसी भी स्पोर्ट में आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कोई भी आपकी विशेष अवधि हो गई है, ठीक है, विशेष अवधि मतलब किसी विशेष समय में उच्च से तीव्रता की जो शारीरिक गतिविधि करते समय हमारा जो हृदय तंत्र है, ठीक है, वो कितनी बार अच्छे से काम करता है, यानी कि कितने अच्छे से वो काम करता है, इस इस चीज़ का मापन करने के लिए आपका कार्डियोवैस्कुलर जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। आपको याद रखना कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट जो हमारे हृदय की गति को मापन करता है। और कब मापन करता है? बेसिकली जब हम कोई एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, जब हम कोई काम कर रहे होते हैं, उस समय हमारी जो उच्च तीव्रता, मध्यम से जो उच्च तीव्रता की जो शारीरिक गतिविधियाँ होती हैं, उसमें ये टेस्ट बहुत ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये जो परीक्षण है वो हृदय, फेफड़ों और अन्य जो अंग होते हैं, ठीक है, उनकी कसरत के दौरान ऑक्सीजन का उपयोग, परिवहन और उपयोग करने की क्षमता का मापन करते हैं। यानी कि जो ये टेस्ट है जब इसको लिया जाता है, जब इसको स्टूडेंट पे अप्लाई किया जाता है, तो क्या होता है, इससे पता चलता है कि वो किसी भी स्पोर्ट को करते समय, ठीक है, कितनी जो उनका हार्ट है वो कितनी ऑक्सीजन ले रहा है, कितनी ऑक्सीजन का वो परिवहन कर रहा है, उपयोग कर रहा है। तो इन सभी चीज़ों का मापन करने के लिए जो कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो आपको याद रखना कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट यानी कि जो हमारे हृदय गति का मापन करता है, हमारे हृदय की जो अल अलग अलग अवस्थाएं हैं कि वो कितना तेज़ गति से काम कर रहा है, कितना स्लो काम कर रहा है, इन सी चीज़ों का जो मापन के लिए टेस्ट लिया जाता है उसको बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर टेस्ट। अब हमारा दूसरा जो टेस्ट है वो है चिकित्सा परीक्षण। अब आप लोग जानते हैं चिकित्सा परीक्षण यानी कि मेडिकल टेस्ट। हम सभी जानते हैं कि हर चीज़ में, चाहे वो कोई कोई भी बड़ा एग्ज़ाम हो या फिर कोई स्पोर्ट हो, तो उससे पहले आप लोग देखेंगे जब आप लोगों ने, आप लोग में से ही बहुत से बच्चों ने परफॉर्म किया होगा तो उनका ना एक मेडिकल टेस्ट होता है। मेडिकल टेस्ट का मतलब होता है, आप लोग सभी जानते हैं मेडिकल टेस्ट बेसिकली हम सभी इस बारे में जानते हैं। मेडिकल टेस्ट मतलब एक टेस्ट जिसमें आपको पहले ही बता दिया जाएगा, अगर आपको आपका टेस्ट होगा जनरली उसमें आपको अगर कोई प्रॉब्लम है, आपका कोई अंग अगर विकृत है या किसी प्रकार की कोई भी आपको परेशानी है, वो पहले ही आपको बता दी जाएगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम पहले ही बता दी जाएगी तो अच्छी बात है ना, आप उसका एक आप जब पहले आपको आपकी प्रॉब्लम पता चल जाएगी तो आप आगे चल के क्या कर पाएंगे, आप उसको कंट्रोल कर पाएंगे। तो ये मेडिकल जो टेस्ट होता है वो हमारी स्वास्थ्य की स्थिति को जांच करने के लिए विभिन्न प्रकार के चिकित्सा परीक्षण जो है वो किए जाते हैं। ये जो चिकित्सा परीक्षण होता है वो किसी भी एक स्थिति का पता लगाने में सहायक होते हैं। किसी भी एक स्थिति मतलब अगर आपकी स्थिति गंभीर है, आप किसी रोग से ग्रस्त हैं, आपके किसी अंग में प्रॉब्लम है, तो किसी भी प्रकार की स्थिति होगी उसका पता लगाने के लिए जो परीक्षण है वो सहायक होते हैं। इसके साथ वो आगे चलकर किसी गंभीर स्वास्थ्य समस्या का रूप ले सकती है। यानी कि मान लीजिए कोई छोटी सी प्रॉब्लम है जो आगे आके बहुत बड़ी हो जाएगी, बट अगर आपको अभी पता चल गया तो एक साल बाद तो आप ठीक हो पाएंगे, क्योंकि आप ट्रीटमेंट ले चुके हैं, क्योंकि आप डॉक्टर के पास जाके उस प्रॉब्लम से इलाज करवा चुके हैं। तो मेडिकल टेस्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस चिकित्सा के माध्यम से समय रहते ही जो स्वास्थ्य संबंधी जो बीमारियाँ हैं उनका पहले ही उनको पहचाना जा सकता है और उनकी, उनका प्रभावी ढंग से इलाज किया जा सकता है। यानी कि अगर आपको पता चल गया है कि आपको प्रॉब्लम है, आपको फीवर है, तो आप प्रिकॉशंस लोगे ना, आप दवाई लोगे, ना कि आप वेट करोगे। तो जब आपको पता चल गया आपको प्रॉब्लम है तो आप पहले ही अगर वो लो, ले लोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आप थोड़े समय में ठीक हो जाओगे। यानी कि मेडिकल टेस्ट से आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सभी पता लग जाती है। और उसी के साथ ही जब आपका ट्रीटमेंट होता है तो वो एक समय के बाद क्या होता है, वो सारी प्रॉब्लम्स जो है वो ठीक हो जाती हैं और जो परी जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाते हैं अपने स्पोर्ट्स में। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो है परीक्षा से संबंधित, परीक्षा से, परीक्षण से संबंधित कुछ दिशा निर्देश। जैसे आपका पहला है परीक्षण का ज्ञान। परीक्षण का ज्ञान से मतलब है यानी कि टेस्ट का ज्ञान। जस्ट इमेजिन कि आप कोई टेस्ट ले रहे हैं, ठीक है, आपको टेस्ट लेने के लिए बोल दिया गया है, आप टेस्ट, ठीक है, आपने बोल दिया कि हाँ हम टेस्ट ले लेंगे, लेकिन आपको अगर आप जस्ट इमेजिन आपको बोला गया कि आपको पार्शियल कर्ल अप का टेस्ट लेना है, ठीक है, आपने बोला ठीक है, आपने नाम सुना, आपने बोल दिया ओके कर लेंगे हम, लेकिन अगर आपको उसका आप जिससे पहले आपने कभी भी उसका नाम नहीं सुना था तो आप कैसे उसके बारे में बता पाएंगे, कैसे बच्चों को बोल पाएंगे कि आपको पार्शियल कर्ल अप करने हैं, कैसे आप बोल पाएंगे कि आपको सिट एंड रिच परीक्षण करना है, कैसे आप बोल पाएंगे आपको फ्लेमिंगो टेस्ट करना है, नहीं बोल पाएंगे आप, क्योंकि आपको नॉलेज ही नहीं होगी उस टेस्ट की। इसीलिए सबसे पहला दिशा निर्देश क्या है शारीरिक शिक्षा और खेलों के संबंध में कि परीक्षण का ज्ञान होना चाहिए, यानी कि जो भी आप परीक्षण करवा रहे हैं उसके बारे में आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि वो परीक्षण क्या है, किससे संबंधित है, उसकी क्या आवश्यक सामग्री है, क्या विधि है, उसके क्या हमें सावधानियां रखनी है और किस प्रकार से उसका लाभ होगा। तो जब इन सारी चीज़ों का आपको पता होगा तभी आप परीक्षण कर पाएंगे या करा पाएंगे। दूसरा आपका उपकरण और सुविधाएं। उपकरण और सुविधाएं हम सभी जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे टेस्ट हैं जिनको कराते समय हमें उपकरण की आवश्यकता पड़ सकती है। तो ये भी एक दिशा निर्देश के अंतर्गत आता है कि जब भी कोई शारीरिक शिक्षा से संबंधित कोई परीक्षण हो या खेलों से संबंधित कोई परीक्षण हो, प्रॉपर इक्विपमेंट्स और फैसिलिटीज़ जो है वो प्रोवाइड की जानी चाहिए। उसके बाद स्कोर कार्ड। स्कोर कार्ड का मतलब होता है किसने कैसा परफॉर्म किया, क्या स्कोर किया, ठीक है, वो सभी के सभी किसके अंतर्गत आते हैं, स्कोर कार्ड। तो यानी कि एक प्रॉपर आपको स्कोर कार्ड बनाना है जिसमें सभी बच्चों के, अगर पचास बच्चों ने पार्टिसिपेट किया तो पचास बच्चों का स्कोर कार्ड होगा, ठीक है।
उसके बाद परीक्षण क्षेत्र, परीक्षण क्षेत्र से मतलब है कि जहाँ परीक्षण लिया जा रहा है वो क्षेत्र आपको पहले उसका देखना है, आपको पूरी इंक्वायरी करनी है कि वो क्षेत्र कैसा है। कहीं भी ऐसा ना हो कि आप परीक्षण ले रहे हैं वो भूमि टूटी फूटी हो और कुछ ना कुछ ऐसे गड्ढे हो, तो आप कैसे कर पाएंगे उस क्षेत्र पे परीक्षण। तो इसीलिए प्रॉपर परीक्षण करके परीक्षण क्षेत्र। उसके बाद संचालन प्रक्रिया, संचालन प्रक्रिया मतलब आप टेस्ट ले रहे हैं, आपने कितने लोगों को हायर किया है, कैसे कैसे सारी चीज़ें वो कर रहे हैं, किस प्रकार से सब कुछ संचालन हो रहा है। तो आपकी जो संचालन जो प्रक्रिया है वो अच्छी होनी चाहिए, वो बेस्ट होनी चाहिए। इसके अलावा शिक्षकों का प्रशिक्षण, शिक्षकों का प्रशिक्षण से मतलब है कि जो शिक्षक है वो किस प्रकार से प्रशिक्षित कर रहे हैं बच्चों को, ठीक है, किस प्रकार से वो उनको परीक्षण से संबंधित नॉलेज दे रहे हैं, किस प्रकार से वो उनके परीक्षण करवा रहे हैं। तो शिक्षकों का भी परीक्षण यानी कि ट्रेनिंग, शिक्षकों की जो ट्रेनिंग है वो लेनी चाहिए कि शिक्षक को मतलब जो शिक्षक हैं उनको परीक्षण से संबंधित चीज़ों के बारे में पता है या नहीं पता है। तो इस प्रकार से ये कुछ दिशा निर्देश हैं जो कि Physical Education में और जो आपका स्पोर्ट्स है, जब कोई स्पोर्ट ऑर्गेनाइज किया जाता है ना तो आप लोग देखिए इन सारी बातों का ना बेहद ध्यान रखा जाता है। आप लोग देखेंगे परीक्षण का ज्ञान होता है, ऐसे ही कोई नहीं बन जाता। उपकरण, सारी की सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है, सारे उपकरण इक्विपमेंट उनको प्रोवाइड किए जाते हैं, स्कोर कार्ड बनता है। क्रिकेट तो आप सभी उससे वाकिफ़ हैं, या कोई भी स्पोर्ट हो गया, आप लोगों ने देखा है ना कि अगर क्रिकेट की आप लोग बात कर लें तो क्रिकेट के जितने भी खिलाड़ी होते हैं उन सभी को अच्छी नॉलेज होती है। इसके अलावा उनके पास सभी के सभी इक्विपमेंट होते हैं, उनको सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं। इसके अलावा उनके पास स्कोर कार्ड होता है, उनका जो यानी कि जहाँ पे उनका परीक्षण होता है, जहाँ उनका टेस्ट होता है, होता है ना कई बार, वो क्षेत्र कई काफ़ी ज़्यादा ठीक होता है। इसके अलावा संचालन प्रक्रिया यानी कि जो संचालित कर रहा है वो प्रक्रिया काफ़ी ज़्यादा सुचारू होती है, काफ़ी अच्छी होती है। इसके अलावा शिक्षकों का प्रशिक्षण, जो शिक्षक उनको प्रशिक्षित कर रहे हैं सबसे पहले उनकी ट्रेनिंग होती है, उनको अच्छे से बताया जाता है, तभी तो वो आगे जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको अच्छे से बता पाएंगे। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इनका ध्यान रखते हुए हमें स्पोर्ट्स और जो खेल है, सॉरी स्पोर्ट्स और जो Physical Education यानी कि शारीरिक शिक्षा है उसमें हमें परीक्षण लेने चाहिए, ठीक है। तो ये सारी जो दिशा निर्देश हैं आपको वो याद रखने हैं। इनफैक्ट अगर आप लोग भूल भी जाएं तो आपको एक वो बनाना है कि अगर कोई हम परीक्षण ले रहे हैं तो उस दौरान हमें क्या-क्या दिशा निर्देश रखने हैं। हमें परीक्षा का, परीक्षण का ज्ञान होना चाहिए, स्कोर कार्ड हमारे पास उपकरण उपकरण होने चाहिए, सुविधाएं होनी चाहिए, परीक्षण क्षेत्र होनी चाहिए, संचालन प्रक्रिया होनी चाहिए। ये इन सारे के तहत ही तो आप अच्छे से परफॉर्म करवा पाएंगे ना। तो ये सभी के सभी क्या हैं, दिशा निर्देश।
इसी के साथ ही हमारा जो चैप्टर नंबर सिक्स है वो कंप्लीट होता है और चैप्टर नंबर सिक्स I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट रहता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मुझसे, मैं कोशिश करूँगी कि आपके सवालों का जवाब दे सकूँ। इसके अतिरिक्त सारे टॉपिक मैंने आपको कवर कराए हैं, इसमें कोई भी ऐसा विषय नहीं है जो कि छूटा हो। और अगर आप लोग को ऐसा लगता है कि कोई टॉपिक छूटा है तो नहीं, क्योंकि आपके जो टॉपिक है अगर आप लोग देखेंगे कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री का जो बैच है उसमें जो Physical Education है एक्चुअली उसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। मैंने सिलेबस पे भी वीडियो अपलोड किया है, चैप्टर्स पे भी किया है, तो प्लीज़ आप लोग पढ़ना स्टार्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आप लोग या आपके जो फ्रेंड्स हैं वो Physical Education में अच्छे मार्क्स ले सके। एंड आप लोग देख के चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब नाउ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।